नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel online study with DK में। आज हम बात करेंगे 1857 ka vidroh, जो कि आपके CTET एग्ज़ाम्स एवं जो भी टेट एग्ज़ाम्स होती है उसमें जो सामाजिक अध्ययन का पेपर होता है उसमें एक महत्वपूर्ण चैप्टर होता है ये पूरा 1857 ka vidroh. इससे लगभग आपके एग्ज़ाम में एक या दो क्वेश्चन डेफिनेटली आता है। जो 60 नंबर का पेपर आपका आता है उसमें एक या दो नंबर 1857 ki kranti जो होती है उससे डेफिनेटली क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यहाँ मैंने आपको वो छोटा सा चैप्टर है, लेकिन एक या दो नंबर यहाँ पे आपके पूरे कंफर्म हो जाएंगे, क्योंकि जो भी एक या दो नंबर पूछे जाते हैं, अगर आपने ये पूरा वीडियो देखा, पूरे क्वेश्चन जो आपने अगर कर लिए याद रहे, तो आपके एक या दो नंबर एग्ज़ाम में कंफर्म है। यानी कि अब केवल आपको 60 नंबर का जो पेपर है उसमें से केवल 58 नंबर की तैयारी करनी होगी। दो नंबर आपके यहाँ से पक्के हो जाएंगे। जो 1857 58 का जो विद्रोह, उससे मैंने कुछ क्वेश्चन ये निकाले हैं, तथा लास्ट में मैंने इसमें एक मैप द्वारा, जिसमें लोगों को सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन होता है कि किस क्षेत्र में किसने किस भारतीय ने सैन्य नेतृत्व किया था और उसको किस अंग्रेज ने दबा दिया था, इसमें सबसे ज़्यादा लोगों को कन्फ्यूजन होता है, इसलिए मैंने वीडियो के आखिरी में एक मैप द्वारा उसको समझा दिया है, जिससे कि आपको वह याद रह जाएगा, उसको कभी नहीं भूलेंगे। तो चलिए देखते हैं, वीडियो पूरा देखिए, क्योंकि प्रत्येक केवल छोटे से केवल 11 क्वेश्चन इसमें मैंने लिए हैं, 11 क्वेश्चन है टोटल, और इन्हीं क्वेश्चंस में से एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, इनसे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा, क्योंकि इसमें मैंने 1857 का पूरा विद्रोह कवर कर दिया है, जो कि क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आपका, 1857 ki kranti की बात होती है तो यह आता है कि 1857 ka vidroh कहाँ से प्रारंभ हुआ। सबसे पहली चीज़ कि यह कहाँ से प्रारंभ हुआ था, दिल्ली से, झांसी, मेरठ या फिर कानपुर से। तो जो 1857 का जो विद्रोह है यह चालू हुआ था मेरठ से, यानी कि इसका राइट आंसर आपका होगा मेरठ। अगला क्वेश्चन है, 1857 ka vidroh कब प्रारंभ हुआ था। अब ये मेरठ से तो शुरू हुआ था, लेकिन कब हुआ था? 1857 में हुआ था, लेकिन इसकी डेट पूछ ली जाती है। 10 मई हुआ था, 11 मई, 4 जून या फिर 3 जुलाई। तो जो 1857 ka vidroh शुरू हुआ था वो हुआ था 10 मई। 10 मई को ये शुरू हुआ था मेरठ से। फिर अगले इसके बाद होती है कि जो 1857 ka vidroh है इसका कारण क्या था, यह क्यों हुआ था? क्या इसमें चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग किया गया था, सैनिकों की जो कारतूस होती थी उसमें इसके लिए था, या फिर डलहौजी की जो हड़प नीति थी वह इसका कारण था, सैनिकों का वेतन कम था इसलिए यह क्रांति हुई, या फिर धर्म परिवर्तन हुआ करता था इसलिए यह क्रांति हुई। तो इसका राइट आंसर है आपका चर्बी वाले कारतूस।
चर्बी वाले कारतूस का विरोध किया सैनिकों ने और यह 1857 की क्रांति शुरू हो गई। अगला क्वेश्चन है, किस भारतीय सिपाही ने चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग करने से मना कर दिया? यानी कि चर्बी वाले कारतूस 1857 की क्रांति का कारण बना, लेकिन ये जो चर्बी वाले कारतूस थे वह सबसे पहले किस भारतीय ने मना कर दिया था? तो यह आप सभी को याद ही होगा कि जो मंगल पांडे उसने यह सबसे पहले विद्रोह किया था। अगला क्वेश्चन है, अब मंगल पांडे ने विद्रोह किया था, लेकिन अब यहाँ पूछ लिया जाए कि मंगल पांडे किस इन्फेंट्री से संबंधित था, तो यह थोड़ा अंदर का क्वेश्चन हो जाता है और यह क्वेश्चन भी पूछते हैं। क्या चौंतीसवीं इनमें नेटिव इन्फेंट्री से संबंधित था, बाईसवीं, उन्नीसवीं या फिर अड़तीसवीं से संबंधित था? तो जो मंगल पांडे था वह था चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री से संबंधित सैनिक था। अगला क्वेश्चन है, 1857 के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? जब 1857 का विद्रोह हुआ तो उस समय भारत का जो गवर्नर जनरल था वह कौन था? Lord Dalhousie, William Bentinck, Canning या फिर लिटन था। तो जो 1857 का जो विद्रोह हुआ था उस समय जो गवर्नर था वह था लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग था उस समय गवर्नर था। अगला क्वेश्चन है, 1857 के विद्रोह की शक्ति का सबसे महत्वपूर्ण तत्व, यानी कि जो 1857 की जो क्रांति थी, इतनी बड़ी क्रांति ने यह रूप किस कारण से ले लिया था? यानी कि इतनी जो ये असफल रही लेकिन फिर भी बहुत बड़े क्षेत्र पर यह शक्तिशाली साबित हुई थी, तो इसका कारण क्या था? क्या नाना साहब ने इसका नेतृत्व किया था इसलिए, या फिर झांसी की रानी का नेतृत्व था इसलिए, बहादुर शाह का सहयोग हुआ इसलिए, या फिर हिंदू मुस्लिम एकता था? तो इसका सबसे महत्वपूर्ण जो कारण था वह था हिंदू मुस्लिम एकता, क्योंकि उस समय हिंदू और मुस्लिम सब बटे हुए नहीं थे। जो अंग्रेज थे वो हिंदू मुस्लिम को अलग-अलग नहीं कर पाए थे उस समय। अगला क्वेश्चन है, किसने 1857 के विद्रोह को षड्यंत्र की संज्ञा दी कि यह एक षड्यंत्र है, यह किसने कहा था? तो यह थे क्या टेलर या आउटरम ने कहा, जॉन के ने कहा, लॉरेंस ने कहा या फिर होम्स ने कहा? तो यह कहा था जॉन डब्ल्यू टेलर एवं जेम्स आउट्रम ने यह कहा था। अगला, लक्ष्मीबाई के लिए किसने कहा था भारतीय क्रांतिकारियों में वह अकेली मर्द है? तो यह जो मणिकर्णिका पिक्चर आई थी उसमें भी आपने देखा होगा, अगर ध्यान दिया हो तो आपको याद होगा ये क्वेश्चन, नहीं तो फिर हम बताते हैं कि जो भारतीय क्रांतिकारियों में अकेली मर्द थी, यह जो कहा था वह था ह्यूरोज। ह्यूरोज ने यह कहा था रानी लक्ष्मीबाई के लिए। ठीक है, यह क्वेश्चन दोनों तरफ से पूछ लिया जाता है। ऐसा पूछ लिया जाता है कि ह्यूरोज ने कहा था भारतीय क्रांतिकारियों में वह एक अकेली मर्द थी, तो पूछ लिया जाता है ऑप्शन में किसके लिए कहा था, तो लक्ष्मीबाई के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, 1857 की क्रांति का चिन्ह क्या था? क्या उस समय उन्होंने कमल चपाती इसको चिन्ह बनाया था, कमल या गदा, कमल गुलाब या फिर चपाती और तलवार? तो उस समय उन्होंने जो उनका चिन्ह बनाया था वह था कमल एवं चपाती।
चलिए अगला क्वेश्चन है, 1857 के विद्रोह की असफलता का कारण क्या है कि यह क्रांति असफल हो गई? हिंदू मुस्लिम एकता की कमी यह तो हो नहीं सकता क्योंकि यह तो सबसे महत्वपूर्ण उस समय जो था वह था। दूसरा है किसी सामान्य योजना और केंद्रीय संगठन की कमी थी इसलिए यह असफल होगी, या फिर इसके प्रभाव का सीमित क्षेत्र था इसलिए, या फिर जमींदारों की असहभागिता। तो इसका जो महत्वपूर्ण सबसे कारण था वह था किसी सामान्य योजना और केंद्रीय संगठन की कमी थी। उस समय कोई भी एक केंद्रीकृत जो संगठन था वह नहीं बन पाया था और कोई योजना नहीं बन पाई थी। अलग-अलग जगह पे अलग-अलग समय पर यह विद्रोह हुआ था, इसलिए एक जगह का दबा दिया जाता था, उसके बाद दूसरी जगह विद्रोह होता था, इसलिए एक सीमित मतलब टुकड़ों टुकड़ों में यह विद्रोह हुआ था, एकदम केंद्रीकृत नहीं हो पाया था, इसलिए यह असफल हो गई थी। अगला है कि अब असफल तो हुई थी, लेकिन जब असफल हो गई थी तो उसके बाद जो मुगल बादशाह थे बहादुर शाह द्वितीय, इनको कहाँ निर्वासित कर भेज दिया गया था? यह क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं, क्या सिंगापुर भेजा था, रंगून भेजा था, साइबेरिया या फिर म्यांमार भेजा था? तो इन्हें निर्वासित कर दिया गया था रंगून में, रंगून में इन्हें भेज दिया गया था। अब ये लास्ट क्वेश्चन जो है ये मैंने इसलिए शामिल इसमें किया है क्योंकि इसके बाद में मैप द्वारा इसको समझाऊंगा कि 1857 के विद्रोह में कानपुर में किसने नेतृत्व किया था। ये क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं इस तरह के। अब यहाँ केवल एक ही क्वेश्चन मैंने लिया है, क्या कुंवर सिंह ने किया था, तात्या टोपे, लक्ष्मीबाई या फिर नाना साहब ने किया था? तो वहाँ पे जो सैन्य नेतृत्व किया था वह किया था तात्या टोपे ने। तात्या टोपे ने कानपुर में सैन्य नेतृत्व किया था। अब इस तरह के क्वेश्चन पूछते हैं तो इस तरह के कई क्वेश्चन बनते हैं कि बिहार में किसने किया था, जगदीशपुर वगैरह कहाँ किया था। तो इसके लिए मैंने एक मैप आपको बनाया है, उसमें मैं पूरा आपको समझा देता हूँ, तो ये पोर्शन भी आपका कवर हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं। अब इसमें आता है सबसे पहले, सबसे पहले है कि दिल्ली, यानी कि दिल्ली में किसने सैन्य नेतृत्व किया था और किसने इसको दबा दिया था। तो दिल्ली में जो है बहादुर शाह जफर, इन्होंने सैन्य नेतृत्व किया था, यानी कि जो 1857 का विद्रोह किया था उसका नेतृत्व इन्होंने बहादुर शाह जफर ने किया था। कहाँ पे? दिल्ली में। अब मैं मैप द्वारा समझाऊँ तो ये आपके दिमाग में डायग्राम बनता जाएगा आपको, जिससे ये याद रह जाएगा कि किस स्टेट में हमने इसको देखा था। और इसको जो दबाया था, जो अंग्रेज सैनिक था जिसने कि इस विद्रोह का दबा दिया था, वो थे निल्सन, निकलसन और हडसन। इन्होंने इस विद्रोह को दबा दिया था। इसके बाद है फैजाबाद। फैजाबाद, फैजाबाद में किसने किया था? तो सैन्य नेतृत्व जो भारतीय था वो थे अहमद उल्ला। अहमद उल्ला ने सैन्य नेतृत्व यहाँ पर किया था। जो अंग्रेज था वो था कर्नल नील, जिसने कि इस विद्रोह को दबा दिया था। अगला है बरेली।
बरेली में किया था सैन्य नेतृत्व खान बहादुर खान ने और इसे दबा दिया था हडसन ने। हडसन ने इसको दबा दिया था। अगला है आपका जो फतेहपुर है, ये कहाँ यूपी में, ये इतने जो है फैजाबाद, बरेली, फतेहपुर, कानपुर, लखनऊ, इलाहाबाद, झांसी, ये सब यहाँ उत्तर प्रदेश के एरिया में हुआ था। एक दिल्ली में ये इधर हुआ था, बिहार तरफ हुआ था जगदीशपुर में। तो अगले देखते हैं हम फतेहपुर। फतेहपुर में जो सैन्य नेतृत्व भारतीय ने किया था वो था अजीमुल्ला और जो अंग्रेज था वो था रेनार्ड। इसके बाद है झांसी। झांसी में किसने किया था? तो झांसी में आपको पता ही है लक्ष्मीबाई ने, और दबाया किसने था? ह्यूरोज ने, जिसने कि कहा था इनके लिए कि यह एक अकेली मर्द है। इसके बाद है अगला कानपुर। कानपुर में नाना साहब और तात्या टोपे। यहाँ पर नाना साहब जो थे उन्होंने सैन्य नेतृत्व नहीं किया था, लेकिन इनके साथ में था मार्गदर्शन के रूप में, लेकिन जो तात्या टोपे थे उन्होंने सैन्य नेतृत्व किया था। अगर दोनों ऑप्शन इसमें आ जाते हैं नाना साहब और तात्या टोपे, तो फिर सैन्य नेतृत्व में आपका सही आंसर होगा इसका तात्या टोपे, कि तात्या टोपे ने सैन्य नेतृत्व किया था। और जो कैंपबेल था इसने वहाँ विद्रोह दबा दिया था। अगला है इलाहाबाद। इलाहाबाद में किसने किया था? लियाकत अली। लियाकत अली ने किया था यहाँ पे। और जो अंग्रेज था वो थे हेनरी लॉरेंस और कैंपबेल, इन्होंने दबा दिया था इस विद्रोह को यहाँ पर। इसके बाद है जगदीशपुर। जगदीशपुर में किया था आपके कुंवर सिंह ने, और जो अंग्रेज थे वो थे टेलर और आयर, इन्होंने यहाँ पर विद्रोह को दबा दिया था। इसके बाद है लखनऊ। लखनऊ में थी बेगम हजरत महल, और जो अंग्रेज थे वो थे लॉरेंस और कैंपबेल, इन्होंने यहाँ पर विद्रोह को दबा दिया था। तो डी के यह मैंने मैप द्वारा बताया ताकि आपको यह दिमाग में रहे कि हाँ किस स्टेट तरफ में था ये यूपी वगैरह, क्योंकि जो 1857 की जो क्रांति थी वो केवल इतने एरिया में ही फैली हुई थी लगभग, बाकी जो पूरा भारत था उसमें ये 1857 की क्रांति नहीं हो पाई थी इतना ही क्षेत्र में, इसलिए ये एक क्षेत्र भी सीमित था, केवल इतने क्षेत्र में यह फैली थी। तो ठीक है दोस्तों, ये 1857 की क्रांति के बारे में एक क्वेश्चन हुए। इसके अलावा आपको बिल्कुल 1857 के बारे में पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि इन्हीं में से आपके क्वेश्चन एग्जाम्स में डेफिनेटली पूछ लिए जाएंगे। तो चलिए ठीक है दोस्तों, आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए।